सबसे पहले बात करें यहाँ पे रिलेशन एंड फंक्शन। पूरे चैप्टर के अंदर जो भी हमारे फॉर्मूले यूज होने वाले हैं, जो भी टर्म यूज होने वाली है, सारी की सारी आपको एक पेज पे देखने को मिल जाएंगी। उससे आगे नेक्स्ट बात करें हम इनवर्स ट्राइगोनोमेट्रिक फंक्शन। आप इनको वीडियो को पॉज करके भी आप इन Formulas को राइट डाउन कर सकते हैं, जो कि आपकी एग्जाम के टाइम पे, ए, शॉर्ट नोट्स बन जाएंगे आपके एक तरीके से, और, अ, एग्जाम की प्रिपरेशन में आपकी हेल्प करेंगे। इनवर्स फंक्शन के अंदर जो जो भी हमारे फॉर्मूले हैं, सभी ट्राइगोनोमेट्रिक फंक्शंस की डोमेन और रेंज यहाँ पे अच्छे से डिफाइन कर रखी है। Inverse sine function, inverse cosine function क्या ग्राफ होते हैं, आप इनके ग्राफ्स में कंफ्यूज रहते हैं तो यहाँ पे बहुत अच्छे से दे रखे हैं। टेंजेंट का ग्राफ दे रखा है, कोटेंजेंट का, सीकेंट का और कोसिकेंट का। तो सभी के ग्राफ आपको यहाँ पे मिल गए, डोमेन और रेंज अच्छे से समझ में आ जाएगी। नेक्स्ट चलते हैं मैट्रिक्स चैप्टर के ऊपर। मैट्रिक्स चैप्टर, चैप्टर के अंदर ऑर्डर ऑफ मैट्रिक्स क्या होती है, इक्वालिटी ऑफ मैट्रिक्स क्या है, ये चीज दे रखी है। अब बात कर लेते हैं टाइप्स ऑफ मैट्रिसेस की। तो यहाँ पे कौन-कौन सी टाइप की मैट्रिक्स हमारी होंगी पूरे सिलेबस के अंदर, वो यहाँ पे अच्छे से डिफाइन की है। Next transpose of a matrix क्या होता है, सिमेट्रिक और स्क्यू सिमेट्रिक मैट्रिक्स क्या होती है, ये यहाँ पे डेफिनेशन भी आपको आनी चाहिए। कई बार वन मार्क्स में क्या करता है, डेफिनेशन पूछ लेता है, ये चीज ध्यान रखना। मेरे एग्जाम में भी यही आई थी स्क्यू सिमेट्रिक मैट्रिक्स की डेफिनेशन। ठीक है, आगे चलते हैं। एडिशन ऑफ मैट्रिक्स क्या होता है, मल्टीप्लीकेशन ऑफ मैट्रिक्स कैसे किया जाता है, उसका रूल क्या होता है, वो भी यहाँ पे अच्छे से बता रखा है कि ऑर्डर किस तरीके से मैच करना होता है। तो इसको आपको डीप से पढ़ना है, ठीक है, ध्यान से बता रहा हूं मैं। इस वीडियो को आप पॉज करके इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, जो कि आपकी प्रिपरेशन में हेल्प करेगा। आगे multiplication of matrix by scalar से करनी है तो किस तरीके से की जाएगी। अब बात करते हैं यहाँ पे प्रॉपर्टीज की। प्रॉपर्टीज क्या है, यहाँ पे कम्यूटेटिव लॉ क्या होता है, एसोसिएटिव लॉ क्या होता है, एडिटिव, एडिटिव आइडेंटिटी क्या है, एडिटिव इनवर्स क्या होता है, किस तरीके से फाइंड आउट होता है, वो दे रखा है। आगे बात करते हैं properties of multiplication of matrix. अब मल्टीप्लीकेशन किस तरीके से परफॉर्म होगी मैट्रिक्स की, वो देखो यहाँ पे। एसोसिएटिव लॉ कैसे यूज होगा, डिस्ट्रीब्यूटिव लॉ किस तरीके से यूज होगा, A into B plus C equal to किसके होगा, A B plus A C के। एग्जिस्टेंस ऑफ मल्टीप्लीकेटिव आइडेंटिटी की एग्जिस्ट करती है या नहीं, वो इस कंडीशन से देखेंगे। Matrix multiplication is not, not commutative. यहां पे ध्यान से देखो कि मैट्रिक्स के अंदर अगर मल्टीप्लाई करते हैं ना, वो कभी भी कम्यूटेटिव नहीं होती है, ये चीज ध्यान देना, इंपॉर्टेंट पॉइंट है। A of B never be equal to B of A, exam में क्वेश्चन मिलेगा इस टाइप का। आगे properties of scalar multiplication of matrix, ये प्रॉपर्टी होगी। इन्वर्टेबल मैट्रिक्स क्या होती है, उसकी डेफिनेशन की बात करें तो ये दे रखी है। फर्दर आगे देखते हैं, यहाँ पे हमारा चैप्टर आ गया फोर्थ डिटर्मिनेंट। डिटर्मिनेंट के अंदर हमें क्या दे रखा है, ऑर्डर दे रखा है, ऑर्डर किस तरीके से डिफाइन होता है ये दे रखा है हमें। डिटर्मिनेंट ऑफ ऑर्डर थ्री किस तरीके से हम इसको सोल्व आउट करते हैं, ये फॉर्मूला दे रखा है। माइनर्स क्या होते हैं, कोफैक्टर्स क्या होते हैं, किस तरीके से फाइंड आउट किया जाता है। एरिया ऑफ ट्रायंगल का फॉर्मूला क्या यूज करेंगे हम, उसके बाद adjoint and inverse of a square matrix, ये हमारे पास हो गया। Consistency, square matrix, inconsistency, solution of equation कैसे किया जाता है वो यहाँ पे अच्छे से आपको डिफाइन कर रखा है। नेक्स्ट चैप्टर आता है हमारा chapter number five, continuity and differentiability. अब यहाँ पे देखो कॉन्टिन्यूटी का मतलब क्या है, ये चैप्टर बड़ा इंपॉर्टेंट है भाई, और बच्चे इसमें कंफ्यूज रहते हैं कॉन्टिन्यूटी और डिफरेंशिएबिलिटी में। ये हमारी कॉन्टिन्यूटी की डेफिनेशन दे रखी है, किस तरीके से हम कॉन्टिन्यूटी को चेक करते हैं किसी भी फंक्शन की। डिफरेंशिएबिलिटी की बात करें तो यहाँ पे हमें डिफरेंस करने का, डिफरेंशिएशन करने का फॉर्मूला भी दे रखा है, किस तरीके से हम कोई भी डिफरेंशिएशन परफॉर्म कर सकते हैं। नेक्स्ट चेन रूल क्या होता है, हम किस तरीके से u into we का फॉर्मूला लगाते हैं वो यहाँ पे अच्छे से दे रखा है हमें। Derivative of inverse trigonometric function important, most important, mark कर लो। साइन इनवर्स का डेरिवेटिव, कोस इनवर्स का, टेन इनवर्स का, कोट इनवर्स का, सीकेंट का और कोसिकेंट का। और ये याद करने बहुत ही सिंपल होते हैं और एग्जाम के अंदर यही चीजें आपका टाइम बताती, बचाती हैं और यही चीजें जिसको आती हैं ना वही क्वेश्चंस को पार ले जाता है। अब यहाँ पे देखो साइन इनवर्स का और कोस इनवर्स का सेम फॉर्मूला होगा, बस साइन का डिफरेंस, साइन में पॉजिटिव है कोस में नेगेटिव। टेन और कोट का सेम होगा, टेन में पॉजिटिव कोट में नेगेटिव। ऐसे ही सीकेंट और कोसिकेंट का सेम होगा, बट यहाँ पे कोसिकेंट में नेगेटिव। बस ये चीज ध्यान रखनी है आपको। आगे चलते हैं, derivative of functions expressed in the parametric forms. ये इस तरीके से हम यहाँ पे दो फंक्शन दे रखे हैं तो dy by D x कैसे निकाल सकते हैं दोनों के डेरिवेटिव को डिवाइड करके। आगे चलते हैं, सेकंड ऑर्डर डेरिवेटिव क्या होता है कि एक बार हम किसी का डेरिवेटिव करते हैं तो dy by D x निकलता है, दोबारा डेरिवेटिव करेंगे तो d square y by d x square form हो जाएगा। तो ये हो गया हमारे पास second order derivative. Next chapter की बात कर लेते हैं, एप्लीकेशन ऑफ डेरिवेटिव। तो एप्लीकेशन ऑफ डेरिवेटिव के अंदर क्या है, rate of change of bodies. कोई भी बॉडी है जो मूव कर रही है टाइम के साथ, उसको हम क्या करेंगे यहाँ पे rate of change of bodies निकाल सकते हैं। अब जैसे वेलोसिटी होते हैं, rate of change of displacement, acceleration होता है rate of change of velocity, तो ये सारी चीजें हमारी किसके अंदर आएंगी, rate of change of bodies के अंदर आएंगी। आगे देखेंगे इंक्रीजिंग एंड डिक्रीजिंग फंक्शन क्या होता है। यहाँ पे इंक्रीजिंग का इंटरवल बता रखा है कि किस तरीके से हम इंक्रीजिंग देखेंगे, किस तरीके से डिक्रीजिंग देखेंगे। समझ में आ गई बात। फिर आ गया हमारा मैक्सिमा एंड मिनिमा की कंडीशन। यहां भी बच्चे कंफ्यूज रहते हैं मोस्टली, तो यहां पे हमें order derivative, first order derivative से चेक करना है कि कब हमारा लोकल मैक्सिमा होगा, कब मिनिमा होगा और कम, कब हमारा पॉइंट ऑफ इन्फ्लेक्शन होगा। ये तीनों यहां पे पॉइंट अच्छे से डिफाइन कर रखे हैं। आगे चलते हैं, सेकंड ऑर्डर डेरिवेटिव टेस्ट क्या होता है। जब हम किसी फंक्शन को दो बार डेरिवेटिव करके चेक करते हैं तब भी हम लोकल मैक्सिमा और मिनिमा चेक कर सकते हैं। कब किया जाता है वो कंडीशंस यहाँ पे दे रखी हैं। आगे बात कर लें यहाँ पे working rule of finding absolute maxima और एब्सोल्यूट मिनिमा।
कब एब्सोल्यूट मैक्सिमा और कब एब्सोल्यूट मिनिमा फाइंड आउट करना होता है, वो यहाँ पे हमें स्टेप अच्छे से समझाए गए हैं। पहले स्टेप में आपको ये करना है, स्टेप सेकंड में ये परफॉर्म करना है, स्टेप थर्ड में ये चेक करना है और then हमारा स्टेप फोर आएगा। तो इस तरीके से हम एब्सोल्यूट मैक्सिमा और मिनिमा फाइंड आउट कर सकते हैं। आगे चल लेते हैं इंटीग्रल के, हमारे यहाँ पे कुछ फॉर्मूले दे रखे हैं इंटीग्रेशन के। तो ये हमारे पास इंटीग्रेशन आ गया हमारा किस तरीके से होता है, मोस्ट इंपोर्टेंट चैप्टर है, बहुत सारे क्वेश्चन यहाँ से पूछे जाते हैं। उसके बाद हम स्टैंडर्ड इंटीग्रल, ये हमारे कुछ इंपॉर्टेंट फॉर्मूले दे रखे हैं जिनको आपको अच्छे से लर्न करना है। मैं दोबारा दिखा देता हूं यहाँ पे एक बार, तो आप इनको नोट डाउन कर सकते हैं, स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। सारे के सारे फॉर्मूले क्विक रिवीजन में आपकी हेल्प करने वाले हैं। Method of integration, substitution method से, पार्शियल फ्रैक्शन से, इंटीग्रेशन बाय पार्ट्स, तो ये तीनों मेथड होते हैं हमारे इंटीग्रेशन करने के। उसके बाद यहाँ पे इंटीग्रेशन बाय सब्स्टिट्यूशन मेथड दिखा रखा है, कैसे किया जाता है, किस तरीके से हम इसको यूज कर सकते हैं अपने क्वेश्चंस के अंदर। आगे चलते हैं, यहाँ पे इंटीग्रेशन के हमें कुछ और फॉर्मूले दे रखे हैं, ये रहे हम हमारे सम स्पेशल इंटीग्रल, ये भी आपको अच्छे से पता होने चाहिए। एक ही पेज पे मैं सारी चीजें दिखा रहा हूं, बहुत अच्छी वीडियो, ठीक है। चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना, वीडियो को लाइक और कमेंट जरूर करना। पार्शियल फ्रैक्शन और इंटीग्रेशन बाय पार्ट्स किस तरीके से किया जाता है, पार्शियल फ्रैक्शन को कैसे यूज करते हैं, कौन कौन सी कंडीशन में कैसे कैसे उसको डिवाइड किया जाता है। इंटीग्रेशन बाय पार्ट हम किस तरीके से परफॉर्म करेंगे, यहाँ पे आईलेट का फॉर्मूला आपको यूज करना है। आईलेट्स मतलब क्या है, पहले इनवर्स फंक्शन आता है, फिर लॉगरिथमिक, फिर एल्जेब्रिक, फिर ट्राइगोनोमेट्रिक, फिर एक्सपोनेंशियल। यहाँ पे कुछ हमें थ्योरम दे रखी है और ये स्टैंडर्ड इंटीग्रल और दे रखे हैं लिमिट्स की फॉर्म में। Equation of definite integral by substitution, तो ये भी हमें अच्छे से यहाँ पे टर्म्स को पढ़ लेना है, आपके एग्जाम में बहुत ज्यादा हेल्प करेंगे। बाय करना चाहते हो बुक, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगा, अदरवाइज चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना, आपके लिए इंपॉर्टेंट वीडियोज मैं लाता रहूंगा। Thank you students.